मैं कॉंग्रस का समखर नहीं करती लेकिन इसे एक इमानदार नागरी खोने के नाते सुनियेगा मोती जी 60 साल 60 साल मत चिलाया करो देश और जनता को उल्लू मत समझो आप उस देश के प्रदान मंत्री हो जो देश 300 साल तक गुलाम रहा था जिस देश को अंग्रेजों ने लूट खसोत कर इस देश की बागड़ को कॉंग्रेस को सोपी थी 1947 में देश में सुई तक नहीं बनती थी सारा देश राजा रजवारों के जगड़ों में बटा हुआ था देश में मात्र 50 गाओं में बिजली थी पूरे राजस्तान मात्रों में 20 राजाओं के पास खोन था किसी गाओं में नल नहीं थे पूरे देश में मात्र 10 बान थे सीमाओं पे मात्र कुछ सैनिक थे चार विमान थे 20 टैंक थे देश की सीमाएं चारों तरफ से खुली थी खजाना खाली था ऐसे बदहाल में हमारा हिंदुस्तान कॉंग्रेस को मिला था इन साथ सालों में कॉंग्रेस ने हिंदुस्तान में विश्व की सबसे बड़ी ताकत यानि सबसे बड़ी सेना तैयार की हजारों विमान, हजारों टैंक, लाखों फैक्टरिया, लाखों गाओं में बिजली, हजारों बांधों का कंस्ट्रक्शन, लाखों किलोमेटर सरकों का निर्मान, परमानू बम, हर हाथ में फोन, हर घर में मोटर साइकल वाला मजबूत देश इन 60 सालों में तयार करके दिया ह भारत ने पिछले 60 सालों में तरक्की भी बहुत किये भूतपुरों प्रदान मंत्रियों ने कई इतिहास रज़ दिये जिसकी वज़े से भारत आज एशिया की दूसरी सबसे बड़ी ताकत है भारत दुनिया का सरवशे समीधान बन चुका है भारत इशियाई खेलों में मेजबानी कर चुका है भारत ने भागड़ा और रिहन जैसे बान भी बन चुके है देश भामा न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर का उटगाटन कर चुका है देश में तारापूर परमानों बिजली घर शुरू हो चुका है देश में कई, दरजन, एम्स, आयाईटी, आयाई, एमस और सेक्रों विश्यों विद्धाले ही खुल चुके नहरू ने, नवरत ने कंपनियां स्थापित कर दी गई है कई सालों पहले भारती सेना ने पाकिस्तानी सैनिकों को लाहोर के अंदर तक घुस कर मारा था और लाहोर पर कवजा कर लिया था पंडित नहरू पूर्टगाल से जीत कर गोवा को भारत में मिला चुके थे नहरू जी ने इस रो यानि इंडियन स्थेस रिसर्च और्गिनाजेशन की शुरुवात भी कर दी थी भारत में श्वेत कर रान्ती की शुरुवात हो चुकी थी देश में उद्योगों का जाल बिच चुका था इंदिरा जी पाकिस्तान के दो टुकडे कर चुकी थी पाकिस्तान एक लाग सैनिकों और कमांडरों के साथ भारत को सरेंडर कर चुका था तब भारत में बैंकों की राष्ट्री और करन हो चुका था इंदिरा जी ने सिक्कीम को देश में जोड लिया था देश अनाज के बारे में खतात्म निर्भर हो चुका था भारत हवाई जाज और हेलिकॉप्टर तक बनाने लगा था राजीव गांधी ने देश के घर घर में टीवी पहुचा दिया था देश में सूपर कंप्यूटर टेलिवीजन और सुशना करांती यानि इंफोर्मेशन टेकनोलोजी पूरे भारत में स्थापित हो चुकी थी जब मोदी प्रधान मंत्री जी की शपत ले रहे थे तब तक भारत सरवादिक विदेश मुद्रा के कोश वाले प्रत्थम दस राश्टरों में शामिल हो चुका था इनके अलावा चंद्रयान, मंगल मिशन, जीसल्वी, मेट्रो, मोनो रेल, अंतरश्ट्रे हवायडे, न्यूकलियर पंडूबी, देहरो मिसाइल, पृत्वी, अगनी, नाग, दरजन और पर्मानों सहींत्र, चेतक हेलिकॉप्टर, मिग, टेजस, ध्रोन, अर्जुन, ट्रे आई है, ताकि मोदी जी उनके जुमले गलत साबित हो सके, जी बार-बार उनका पूछना के साट सालों में क्या हुआ, तो उन्हें पता चल सके, और अंद धक्तों की आपर से पक्ती उतर सके, जै हिंद्द. झाल, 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 झाल